हाय फ्रेंड्स, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम World Blitz 2023 की है। उज्बेकिस्तान समरकंद में ये गेम खेली गई थी या टूर्नामेंट खेला गया था। वैसे मैं यहाँ बता दूं कि रैपिड सेक्शन को मैग्नस कार्लसन कन्विंसिंगली जीत चुके हैं। तो आज की हमारी ब्लिट्ज सेक्शन की गेम है जो Nihal Sarin ने Artemiev Vladislav के सामने खेली थी। चलिए मैं डायरेक्टली शुरू कर रहा हूँ नाइट एफ थ्री के साथ। यहाँ Nihal Sarin ने शुरू किया। नाइट एफ सिक्स का रिप्लाई यहाँ Vladislav ने दिया। C four, E six, G three, then हुआ डी फाइव, बिशप आया जी टू स्क्वायर पर, then bishop E seven, दोनों साइड्स का आया कैसल, then हुआ D four, C six, knight at B goes to D two, then B six, B three, bishop आया बी सेवन स्क्वायर पर, bishop B two, then knight at B goes to D seven, rook आया सी वन स्क्वायर पर, then rook C eight, E three, then हुआ C five. Finally pawn exchange की पूरी पूरी तैयारियां हैं, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा यहाँ। वेल, क्वीन गई ई टू स्क्वायर पर, then हुआ D takes C four, knight takes C four, B five, knight पर अटैक। इसके लिए बहुत अच्छी आउटपोस्ट Nihal Sarin की बाय डिफॉल्ट मिल गई है ई फाइव स्क्वायर पर। सी टेक्स डी फोर और यहाँ पॉन एक्सचेंज करने ही पड़ेंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ Nihal Sarin ने नाइट एक्सचेंज किए, knight takes D seven, knight takes D seven, knight takes D four, then हुआ bishop takes G two, king takes G two, rook से टेक्स सी वन, रुक टेक्स सी वन। बहुत कुछ मटेरियल बोर्ड से गायब हो चुका है। फिलहाल अटैक है यहाँ इस बी फाइव पॉन पर, तो ए सिक्स ऑब्वियस मूव है, नाइट सी सिक्स और यहाँ क्वीन पर अटैक। क्या मैं कह सकता हूँ कि क्वीन, क्योंकि बिशप पर भी अटैक हो रहा है तो क्वीन कहीं ना कहीं फंसती हुई नजर आ रही है, लगता तो है, लेकिन Vladislav ने अपनी क्वीन को ए एट स्क्वायर पर ले जाकर सबसे पहले इसी नाइट को पिन किया। वेल, क्वीन एफ थ्री, नाइट की पिन हुई खत्म। इतनी देर में Vladislav ने अपने बिशप को बचाया एफ सिक्स स्क्वायर पर, बिशप एक्सचेंज आस्किंग है। Bishop takes F six, knight takes F six, knight E seven check, king आया एच एट स्क्वायर पर, then हुआ queen takes A eight, rook takes A eight और अब यहाँ rook knight end game start हो चुकी है। मटेरियल वाइज पोजिशनली मैं मानता हूँ दोनों खिलाड़ी लगभग इक्वल है। किंग एफ थ्री, हाँ वाइट का एडवांटेज ये है कि वो अपने रुक को डायरेक्टली सेवन्थ रैंक तक लेके जा सकता है। बिल्कुल जी फाइव खेला गया, देन जी फोर, पॉन और कदम एक कदम भी आगे अफोर्ड नहीं किया जा सकता। रुक आया ए सेवन स्क्वायर पर, नाइट पर अटैक बना, तो ये नाइट गया सी एट स्क्वायर पर, वापस रुक पर अटैक बनाने के लिए। रुक कहाँ जाए, वापस ए एट स्क्वायर पर लगता है, लेकिन रुक डी सेवन पोजीशन भी थोड़ी बरकरार रखनी है। नाइट को निकलने में थोड़े होंगे हल्के फुल्के इश्यूज, निकल भी जाएगा, लेकिन हाँ अरे इसके बाद कहाँ जाएगा नाइट, वो भी देखना होगा। खैर रुक आया सी सिक्स स्क्वायर पर और डायरेक्टली यहाँ इस पॉन पर इश्यूज हैं। रुक डी टू यहाँ पहले ब्लैक ने किया। मेरा मानना है कि ब्लिट्स गेम के हिसाब से एक पॉन का लॉस काफ़ी बड़ा लॉस होता है, चाहे वो ए फाइल का ही पॉन क्यों ना हो, जो यहाँ Vladislav को हो चुका है। अब इसकी भरपाई कैसे होगी वो देखना होगा।
एच फाइव तो एच थ्री, बिल्कुल पॉन एक्सचेंज इक्वल ही रहेगा यहाँ भी। H takes g four check के साथ एच टेक्स जी फोर और फ्रेंड्स यहाँ इस पॉइंट पर अगर वाइट किंग को मूव करे ज़्यादा बेटर सिचुएशन मुझे लगती है। यहाँ से सबसे पहले तो वाइट के साथ इश्यूज हैं कि उसे अपने नाइट को भी बाहर निकालना होगा और पॉन पर अटैक है, पॉन को आगे बढ़ना ही होगा और उसके बाद नाइट सी फोर। बिल्कुल डेफिनेटली यहाँ वाइट को लीड एडवांटेज सब कुछ होता। खैर यहाँ चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया नाइट डी सेवन। नाइट का डी सेवन स्क्वायर पर जाना मुझे इमीडिएटली कोई बहुत फ्रूटफुल लगता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। हाँ, पॉन पर अटैक बिल्कुल दिख रहा है साफ साफ। फिलहाल मूव है वाइट का, यहाँ आया नाइट डी सिक्स स्क्वायर पर और जैसा मैंने कहा कि बी फाइव पॉन पर अटैक है तो नाइट ई फाइव चेक के साथ किंग को जी थ्री स्क्वायर पर ही जाना होगा। देन हुआ बी फोर, चलिए पॉन बच चुका है, नाइट ई फोर, रुक पर अटैक बना, वो गया डी वन स्क्वायर पर। और अगले मूव में फ्रेंड्स अब मुझे लगता है कि वो पॉन यहाँ मिलता हुआ नजर आ रहा है। नाइट एक्स जी फाइव, लेकिन उससे पहले ब्लैक का एक और पॉन खत्म हो गया जो मैंने देखा नहीं था। रुक जी वन चेक, किंग गया एफ फोर स्क्वायर पर, नाइट पर अटैक बना और यहाँ इस पॉइंट पर रुक टेक्स जी फोर का मतलब शायद बेटर ऑप्शन थी। King takes C five, rook takes G five check और, और, और अब यहाँ ये किंग जाएगा डी फोर स्क्वायर पर। जो भी यहाँ इस किंग को एफ सिक्स स्क्वायर पर सोच रहा था तो वो बहुत बड़ा ब्लंडर प्लान कर रहा था। खैर चलते हैं गेम पर। यहाँ हुआ knight D three check, king गया एफ थ्री स्क्वायर पर, देन नाइट से एक और चेक आई, किंग गया यहाँ से ई टू स्क्वायर पर, देन हुआ रुक टेक्स जी फोर। फाइनली वो पॉन लिया गया और नाइट पर एग्जैक्टली अटैक है। नाइट को कहाँ लेकर जाए, आई डोंट थिंक इस तरह से काम करने वाला है। एफ फोर, ओके, ब्लैक के नाइट पर अटैक और अपने नाइट पर डिफेंस हो चुका है। तो क्या करें, किंग को मूव करना शुरू कर देना चाहिए था यहाँ से। हाँ, नाइट टेक्स ई सिक्स ये तो खेला जा सकता है। एफ टेक्स ई सिक्स होने के बाद एफ टेक्स ई फाइव, लेकिन उसके बाद यहाँ ये वीकनेस वाइट की गेम में भी आती है। पर चलते हैं गेम पर। यहाँ खेला गया किंग जी एट, किंग के जी एट स्क्वायर पर आने के बाद नाइट टेक्स ई सिक्स जो एक्सपेक्टेड था। एफ टेक्स ई सिक्स का मतलब ही एफ टेक्स ई फाइव और इश्यूज, तो नाइट जी सिक्स। मेरे ख्याल से अब मुझे लग रहा है कि पॉन से नाइट ले लेना चाहिए था। खैर नाइट का जी सिक्स स्क्वायर पर जाना बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल नहीं है। अगर इमीडिएटली रुक से चेक मुझे नज़र आ रही है, किंग एच सेवन स्क्वायर पर जाएगा अगर ऐसे गेम बढ़ती है तो, और उसके बाद हाँ नाइट से दूसरी चेक आ जाएगी। चलिए इतना अच्छा नहीं है। यहाँ खेला गया knight D four, safety first बिल्कुल सही भी है। रुक से आई चेक, किंग गया एफ थ्री स्क्वायर पर, रुक को हटाना होगा तो वो गया वापस डी टू स्क्वायर पर। देन हुआ नाइट एफ फाइव, वही सिचुएशन जो मैं अभी थोड़ी देर पहले एक्सपेक्ट कर रहा था।
बनती हुई नजर आ रही है। रुक आया डी वन स्क्वायर पर, देन रुक बी सिक्स और फाइनली पॉन को लेने की तैयारी और अपना एक पासर यहाँ निकालने की पूरी कोशिश है। रुक आया ए वन स्क्वायर पर, rook takes B four, rook takes A two, rook से आई चेक और अब यहाँ बी फाइल के पासर को निकालने में क्या ज़्यादा इश्यूज लगने वाले हैं। बहुत बढ़िया। किंग आया यहाँ से एच सेवन स्क्वायर पर, देन हुआ रुक बी सेवन, फाइनली इस पॉन पर अटैक है। इस पॉन का डिफेंस कैसे किया जाए? वापस किंग को लेकर जाना होगा, लगता तो ऐसा ही है, लेकिन ब्लैक ने मेरी नज़र में Vladislav कोई और ऑप्शन है क्या? और ऑप्शन भी मुझे नज़र नहीं आ रही है। रुक को, सॉरी, नाइट को एच एट स्क्वायर पर पहले यहाँ ब्लैक ने लिया और ऐसा करने के बाद आप यहाँ इस नाइट की पोजीशन को देखिए, इसे वापस गेम में निकालना आने वाले समय में मुश्किल होगा। क्यों? पहले तो खेला गया बी फोर का मूव, किंग आया जी सिक्स स्क्वायर पर, नाइट पर अटैक बना, नाइट या डी फोर स्क्वायर पर, देन हुआ किंग एफ सिक्स, यहाँ तक ठीक है। लेकिन जैसे ही वाइट ने अपने इस एफ पॉन को आगे पुश किया, अब इस वाइट नाइट का निकलना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो चुका है। रुक आया बी टू स्क्वायर पर, बी फाइव, यही तो चाहिए था। अगर यहाँ किंग को मूव कर भी लिया गया तो वाइट का ऑब्वियस मूव बनेगा रुक को बी एट स्क्वायर पर लेकर जाने का, और इस नाइट को कैसे बचाया जा सकता है? मुझे नहीं लगता कि रुक को वापस लाने का कोई टेक्निक, कोई तरीका सही काम करने वाला होगा। उसके बाद तो नाइट गंवाना ही पड़ेगा। खैर, यहाँ खेला गया रुक बी वन, वेटिंग मूव है, किंग आया ई फोर स्क्वायर पर, then rook B two, B six, rook आया बी वन स्क्वायर पर फॉर ब्लैक। क्या इसके बाद टाइम खत्म हो गया था ब्लैक का? I don't think so. यहाँ फ्रेंड्स रुक के बी वन स्क्वायर पर चलने के बाद शायद Artemiev Vladislav ने रिजाइन कर दिया होगा। क्यों रिजाइन किया होगा? क्योंकि नाइट के जाने के लिए कोई भी स्क्वायर, कोई डिफेंस है ही नहीं, जैसे वाइट, जैसे ही वाइट अपने रुक को बी एट स्क्वायर पर लेकर जाएगा। वेल फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छी ब्लिट्स गेम थी, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ज़रूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल ChessGuru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye.